हेलो फ्रेंद्स, वेर्कम टू मैं चैनल आज में इस केक पर एक नए डिजाइन बनाने चाह रहे हैं जो फ्री कलर फ्लोरी डिजाइन है इस केक को मैंने चॉक्टेट फ्रेवर में क्रम कोटिंग करके फिनिश कर लिया है यहां कस्टमर को आउटर कवरी में तर्कॉइस कलर चाहिए था तो मैंने विप क्रिम में टू ड्रॉप्स तर्कॉइस कलर मिडाकर यह कलर बनाया है इस तरह की से अगर हम केक पर क्रीम अपलाई करेंगी तो ज्यादा क्रीम बिस्ट में नहीं होती है और वो अच्छे सीवी फॉर्म ले केक पर स्प्रेड होती है मैं अब इस पैचलो की हेल्प से पूरे केक को फिनिशिंग दे रही हूँ इस इसी तरह के से अपर कोटी में भी फिनिश करना है इसकी बाद मैंने यह स्क्रेपर यूज किया है जैसे पूरे साइड में अच्छी फिनिशिंग आ जाएगे जैसे इस साइड में फिनिशिंग हो जाएगी हमें इसे उपर के तरह फिनिश करना है अब एक बार हमें और फानल फिनिशिंग कर लेनी है अब यह स्क्रेपर यूज करके मैंने केक के साइड में पैटन देती है इससे केक को अच्छा लुक मिलता है फ्रेंज इसे करके हमें थोड़े देर इस केक को फ्रिज में रख देना चाहिए सेटिंग के लिए अब इस ब्रश को यूज करके मैंने केक के अपर पोर्शन में भी पैटन दे दी है इससे केक को अच्छा लुक मिलता है यहाँ मुझे केक पर थ्री कलर से आइसिंग कर वी है पहले मैंने लाइट पिंक करर के स्मॉल रोजर्स सारे केक पर बना लिए ऐसे हमें साइड्स पर भी स्मॉल रोजर्स बना लेने है दूसरे फ्रावर को हमें थोड़ा डार्ट रखना है इससे इस केक को अच्छा लुक मिलेगा पूरे केक के पर हमें छोटे स्मॉल रोजर्स बनाने है इसमें थर्ड कलर का जो फ्लावर वो सबसे डार्क होना चाहिए इसलिए मैंने मैजिक रड कलर की टू ड्रॉप्स वीप क्रीम मिला कर ये क्रीम बनाया इस केक पर 3 different colors के roses बनाने से ये cake का लूग इतना अच्छा आ रहा है अब हमें ये flowers के पास leaves बनानी है इसके लिए मैंने green color की whipped cream बनाई अब हमें leaf noses यूज़ करके सारे flowers के size में चोटी चोटी leaves बनानी है ग्रीन रंग यूज़ करने से केक का लूग बहुती सुन्दर दिखेगा आपको साइड में भी ऐसे ही रीज बनानी है अब इसे green color को यूज़ करके मैंने cake की बॉडर बना दिए है रिज़े फ्रेंच तयार है हमारा three color का floral cake कस्टमर को यह design बहुत ही पसंद आया आपको यह design कैसा लगा प्लीज कमेंट करके बताईए यहां flowers को मैंने silver ball से डेक्रेट कर दिया है थैंक्स पॉर वाचीं